तो बच्चों, कैसे हो आप? अपना ख्याल रखना, आज आपके लिए एक नई कहानी लेके आया हुमें, जिसका नाम है लालची कुत्ता एक गाउं में एक लालची कुत्ता रहता था, वै गाउं में घुम घुम कर खाने की तलाश करता था वै इतना लालची था कि उसे जितना भी खाने के लिए मिलता था, उसे कम ही लगता था गाउं के दूसरे कुत्तों के साथ वै पहले उसकी अच्छी दोस्ती थी लेकिन उसकी इस आदत की वजह से सभी उससे दूर रहने लगे लेकिन उसे कोई फर्क नहीं पड़ा, उसे सिर्फ अपने भोजन से मतलब था कोई न कोई आते जाते उसे खाने के लिए कुछ न कुछ दे ही देता था उसे जो खाने को मिलता उसे वो अकेले ही चट कर जाता एक दिन उसे कहीं से एक हड़ी मिल गई, हड़ी को देखकर उसकी खुशी का ठिकाना नहीं रहा उसने सोचा कि इसका आनन तो अकेले ही लेना चाहिए यह सोचकर वो गाउं से जंगल की ओर जाने लगा रास्ते में एक नदी पार करना पड़ता था उस गाउं में उस नदी को पार्ण करने के लिए लोगों ने एक लकड़ी का पुल बनाया था वह कुत्ता रास्ते में जाते वक्त उसी लकड़ी के पुल के उपर नदी पार करने लगा तभी उसकी नजर नीचे नदी के ठैरे हुए पानी में पड़ी उस समय उसकी आँखों में सिर्फ हड़ी का लालज था उसे यह भी नहीं पता चला कि नदी में उसी का चहरा नजर आ रहा है उसे लगा कि नीचे भी कोई कुत्ता है जिसके पास एक और हड़ी है उसने सोचा कि क्यों न उसकी हड़ी को भी छीन लूँ तो मेरे पास दो हड़ीयां हो जाएगी फिर मैं एक साथ दो हड़ीयों के मजे से खा सकूँगा ऐसा सोचकर जैसे ही वो कुत्ता उस अपनी परचाई के कुत्ते को देखकर भूंकने लगा उसी समय उसके मूँ से अपनी हड़ी का टुकड़ा भी पानी में गिर गया और गिर के नदी में बह गया उसी वक्त वो कुस्ते को गुसा आ गया और वो पानी में कूद गया मूँ से छूट कर हड़ी को पानी में गिरते हुए कुते का होश आया और उसे अपने किये पर बच्तावा हुआ तो बच्चों कहानी से सीख क्या मिली आज आपको इस कहानी से हमें यह सिक मिलती है कि हमें कभी लालच नहीं करना चाहिए लालच करने से हमारा ही नुकसान होता है तो आज के लिए इतना है तो बच्चो अगले नियू एपिसोड में आपके लिए और भी मजेदार कहानिया लेके आऊंगा धन्यवाद अपडेट्स